हेलो फ्रेंड्स, VB Garden में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज की जो वीडियो है ऐसे परमानेंट प्लांट के ऊपर है जिनको आप लगा सकते हैं अपने गार्डन में, और ये बहुत ही कम केयर में ढेरों फूल देते रहते हैं और परमानेंट हमारे गार्डन में बने रहते हैं। तो अगर आप गार्डनिंग में नए हैं, ज़्यादा गार्डनिंग नहीं जानते हैं, तो ये प्लांट आपके लिए है। कौन कौन से प्लांट है, ये सभी प्लांट मेरे पास हैं, इनके नेम और प्राइस इस वीडियो में मैं आपसे शेयर करूंगी। तो ये बिना केयर के जो प्लांट हैं ढेरों फूल देते हैं, तो इसलिए मैं ये वीडियो शेयर कर रही हूँ कि अगर आप गार्डनिंग में नए हैं तो ये वाले प्लांट आप लगा सकते हैं। तो आइए देखते हैं। बरसात का सीज़न है और बहुत सारे लोग जो है गार्डनिंग शुरू करते हैं। तो अगर आप गार्डनिंग में नए हैं तो कनेर का प्लांट आप ज़रूर लगाइए। कनेर में आपको बहुत सारे कलर मिल जाएंगे, देसी और हाइब्रिड प्लांट भी मिल जाते हैं। और ये प्लांट जो है बहुत ही कम केयर में देखिए इस तरीके से ढेरों फूल देता है और पूरा साल हमारे गार्डन में बना रहता है। सर्दी में भी इसके जो पत्ते होते हैं वो नहीं झड़ते हैं सर्दी की वजह से। सर्दी में भी ये ग्रीन बना रहता है और इसकी जो फ्लावरिंग है वो दिसंबर तक चलती है। दो तीन महीने जो होते हैं सर्दी के, तब इसमें फूल नहीं आते हैं, मगर इसके पत्ते इसी तरीके से ग्रीन बने रहते हैं। तो इस रफ टफ प्लांट को आप लगा सकते हैं, ये पूरे दिन की धूप में रह सकता है। वेल ड्रेन मिट्टी में लगाना है जिसमें गार्डन सॉइल, रेत और खाद हो। और गर्मी के दिनों में डेली पानी देना है, सर्दियों में वो भी ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती है। कटिंग से लग जाता है, नर्सरी पर भी मिल जाता है, पचास से लेके सौ डेढ़ सौ रुपये तक। तो अगर आप गार्डनिंग में नए हैं, कुछ नए प्लांट लगाना चाहते हैं जो आपको बहुत सारे फूल दें कम केयर में ही, तो अपराजिता भी एक प्लांट हो सकता है। अपराजिता देखिए, मेरा ये अपराजिता का प्लांट है। ये प्लांट बहुत ही कम केयर में ढेरों फूल देता है। सिर्फ आपने इतना ही करना है कि जब भी आपने इसका प्लांट लगाना है तभी आपने इसको जो है अच्छे से खाद इसकी मिट्टी में मिला लेनी है, जिसमें गार्डन सॉइल, रेत और खाद हो। खाद में आप जो है पत्तों की खाद भी ले सकते हैं। जहाँ जब इसका प्लांट आप लगाएं तो नीचे वाली साइड सूखे पत्ते भर लीजिए, जब गोबर खाद इसकी मिट्टी में अच्छे से मिला लीजिए। फिर ये इसको कोई बार बार फर्टिलाइज़र देने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। और इसको रख देना है आपने तीन चार घंटे की धूप में, और बरसात का पानी भी इसको मिलना चाहिए। तो फिर देखिए इस तरीके से ये ढेरों फूल देता है। बहुत ही कम केयर में, इसकी कोई ज़्यादा केयर नहीं करनी पड़ती है कि बार बार इसको फर्टिलाइज़र दो। कम केयर में ये प्लांट ढेरों फूल देता है, सीड से भी ग्रो हो जाता है और नर्सरी पर प्लांट भी मिल जाता है। तो अगर आप गार्डनिंग में नए हैं तो इस प्लांट को ज़रूर ग्रो करें। ये है अल्ट्रानेंथ्रा लोरोपेटलम, या हेज प्लांट इसको बोलते हैं। इसमें आपको डिफरेंट कलर के प्लांट मिल जाते हैं। कटिंग से इन दिनों ये लग जाता है। इसको आप गमले में, hanging basket में, छोटे गमले में भी लगा सकते हैं। नर्सरी से प्लांट लाएंगे तो आपको बीस पच्चीस से लेके तीस रुपये तक ज़्यादा से ज़्यादा प्लांट मिल जाएगा। नहीं तो ये बीस रुपये का या पंद्रह रुपये का भी मिल जाता है। पूरा साल गार्डन में रहता है। गर्मी में देखिए इस तरीके से बहुत ही अच्छे से ग्रो करता है और कटिंग से भी लग जाता है। सर्दी में थोड़ा सा डॉर्मेंसी में रहता है, मगर प्लांट से बना रहता है। तो देखिए ये प्लांट है जट्रोफा का, बहुत ही खूबसूरत प्लांट है। बहुत ही कम केयर में आपको पूरा साल ये प्लांट फूल देता रहता है। और अगर आपके पास ये प्लांट नहीं है, कहीं से कटिंग मिलती है तो कटिंग से इसको ग्रो कर सकते हैं, क्योंकि इजीली ये कटिंग से भी लग जाता है।
तो अगर आप गार्डनिंग में नए हैं तो इस प्लांट को ज़रूर लगाएँ। एक तो ये पूरा साल फूल देता है, कम केयर में भी फूल ये देता रहता है पूरा साल। तो देखिए मेरे पास भी ये प्लांट चार पाँच सालों से या उससे भी ज़्यादा ही होगा। जब मैं इसको नर्सरी से लाई थी तो मुझे शायद हंड्रेड रुपीज़ का मिला था। तो देखिए इसमें कलर भी और होते हैं। ये वाले प्लांट मैंने कटिंग से ग्रो किए हैं दोनों। कटिंग इसकी बहुत ही ईजिली लग जाती है। इसकी कटिंग बहुत ही कम फेल होती है। बरसात के दिनों में तो यह हर महीने में ही इसकी जो कटिंग से प्लांट है वो तैयार हो जाता है। तो अगर आप गार्डनिंग में नहीं हैं तो जुट्रोफा को ज़रूर अपने गार्डन में ऐड करें। परमानेंट प्लांट है। बरसात के दिनों में अगर आप नई नई गार्डनिंग शुरू कर रहे हैं तो इस प्लांट को ज़रूर अपने गार्डन में ऐड करें, क्योंकि ये प्लांट एक तो प्राइस में बहुत ही कम मिलता है, परमानेंट है और देखिए फूल तो इस तरीके से देता है। बहुत सारे फूल इसमें आते हैं और इसमें आपको कलर भी बहुत सारे मिल जाएँगे। आप इसको ज़मीन में लगाएँगे तो काफ़ी बड़ा ये पेड़ बन जाता है। अगर गमले में लगाएँगे तो कटिंग प्रूनिंग करके एक बुशी लुक में छोटे से पेड़ के रूप में भी आप इसको ग्रो कर सकते हैं। प्राइस की बात करूँ तो ये साठ रुपये का नर्सरी पर आपको आसानी से मिल जाता है। तो देखिए मैं भी इसको पिछले दो साल पहले इसको मैं लाई थी तो हर साल ये इस तरीके से बहुत सारे फूल देता है। इसको प्राइड ऑफ़ इंडिया बोलते हैं। बहुत ही खूबसूरत सा ये प्लांट है। इसका नाम सावनी भी होता है। तो अगर गार्डनिंग में नए हैं तो इसको ज़रूर अपने गार्डन में ऐड करें। तो देखिए, अगर आप गार्डनिंग में नए हैं, कोई ऐसा प्लांट चाहते हैं जो आपको कम प्राइस में भी मिले और इसका जो प्राइस है नर्सरी पर बीस पच्चीस रुपये होता है, एक बार ले आएँगे तो दोबारा लाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि इस पर बहुत सारे सीड बनते हैं और ख़ुद ब खुद ही नेक्स्ट सीज़न प्लांट उगाते हैं और ये प्लांट पूरा साल हमारे गार्डन में रहेगा और फूल भी देता रहेगा। हाइब्रिड देसी टाइप दोनों तरह के प्लांट आपको मिलते हैं, कलर इसमें बहुत सारे होते हैं। तो इसको आप लगा सकते हैं, बिंका है ये, या इसको सदाबहार भी बोलते हैं। तो ये भी एक ऐसा परमानेंट प्लांट है, बहुत ही कम केयर में चलता है। सिर्फ जो हाइब्रिड होता है उसको आपने बारिश में नहीं रखना है और ज़्यादा पानी नहीं देना है। तो अगर आप गार्डनिंग में नए हैं और इस तरीके से बड़े बड़े फूलों वाला प्लांट लगाना चाहते हैं जो परमानेंट हो, कम केयर में इस तरीके से काफ़ी बड़े बड़े फूल आपको दे, तो इस प्लांट को लगा सकते हैं। इसको बोलते हैं अलमंडा। इसमें कलर आपको और भी मिल जाएँगे। और ये देखिए इसकी थोड़ी सी हाइट लंबी होती है, गमले और ज़मीन में दोनों जगह चल जाता है। इसमें एक बुश टाइप भी आती है, उसको आप गमले में लगा सकते हैं। और ये प्लांट परमानेंट होते हैं, पूरी गर्मियाँ और सर्दियाँ आने तक फूल देते हैं, पूरा साल हमारे गार्डन में भी बने रहते हैं। पचास साठ से लेके सत्तर अस्सी या सौ डेढ़ सौ तक इनके जो प्राइस हैं अलग अलग नर्सरी पर रहते हैं। तो देखिए अगर आप गार्डनिंग में नए हैं, बिगनर हैं, तो देखिए इस प्लांट को आप ज़रूर ऐड करें अपने गार्डन में। बिना केयर के ये प्लांट देखिए इस तरीके से हमेशा फूलों से भरा हुआ रहता है और पूरी गर्मियाँ मार्च अप्रैल से लेके इसमें जो है फ्लावरिंग चलती रहती है दिसंबर तक, जब तक बहुत ज़्यादा सर्दी नहीं आती तब तक इसमें फूल आते रहते हैं। इसको बोलते हैं चाइनीज़ एक्सोरा या हमेलिया इसका नाम होता है। इसमें देखिए इस तरीके से एक बिल्कुल बुश टाइप जो बिल्कुल ही छोटी ही हाइट का रहता है और इसमें एक थोड़ी सी बड़ी हाइट का भी आता है, इसको ड्वार्फ टाइप कह सकते हैं, उसको थोड़ी सी देसी टाइप कह सकते हैं। फूलों के जो है दोनों के एक जैसे ही होते हैं, थोड़े से इसके पत्ते छोटे होते हैं, उसके पत्ते थोड़े से बड़े होते हैं। तो दोनों आपको नर्सरी पर मिल जाते हैं। ये एक अच्छा प्लांट है, हमेशा गार्डन में फूल इसमें आते रहते हैं पूरी गर्मियाँ। तो देखिए, अगर आप जुलाई अगस्त में गार्डनिंग शुरू कर रहे हैं तो देखिए इस प्लांट को भी आप ज़रूर अपने गार्डन में ऐड करें। इसको बोलते हैं कोक्सकॉम या सिलोसिया। तो ये प्लांट सीड से ग्रो होता है, सिर्फ आपने एक बार इसको अपने गार्डन में ऐड करना होता है, फिर ये हर साल आपके गार्डन में प्लांट उगाता है। और स्टार्टिंग में इस तरीके से इसके कलरफुल लीव्स होते हैं गर्मी के सीज़न में, बरसात के सीज़न में। जब गर्मी का और बरसात का सीज़न ऑफ हो जाता है, सर्दी आने लगती है, तो फिर इसमें इस तरीके से फूल खिलते हैं। जब फूल इसके थोड़े मैच्योर हो जाते हैं फिर उनमें सीड बन जाते हैं, तो सीड जहाँ जहाँ गिरेंगे वहाँ वहाँ ही नेक्स्ट सीज़न इसके प्लांट खुद ब खुद उगाते हैं और हमेशा के लिए प्लांट आपके गार्डन में बना रहता है। तो मैंने भी देखिए चार पाँच छः साल पहले इसको अपने गार्डन में ऐड किया था, तो अभी ये हमेशा मेरे गार्डन में उगाता है। तो अगर आप गार्डनिंग में नए हैं, कोई hanging basket के लिए या गमले के लिए प्लांट ढूंढ रहे हैं जो पत्तों के साथ साथ खूबसूरत फूल भी दे और पूरे दिन की धूप में भी चलता रहे, तो और पचास रुपये तक आपको नर्सरी पर मिल जाए, कटिंग से भी ग्रो हो जाए, तो आप इसको लगा सकते हैं। ये है बेबी सनरोज़। बेबी सनरोज़ एक बहुत ही खूबसूरत सा सक्लेंट फ्लावरिंग प्लांट होता है, इसको ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं होती है। देखिए ये भी एक सक्लेंट फ्लावरिंग प्लांट ही है, इसको बोलते हैं वाइट वेलवेट या वाइट गोसमर। देखिए अभी जैसे बरसात का सीज़न और गर्मी का सीज़न ख़त्म होगा, थोड़ी थोड़ी ठंड आने लगेगी, तो इस प्लांट पे फ्लावरिंग आने लगती है। तो देखिए ये प्लांट जो है कटिंग से इजीली लग जाता है, इसकी कटिंग मिट्टी में भी लगाएंगे आसानी से लग जाती है, पानी में भी लगाएंगे वहाँ भी लग जाती है। और इस प्लांट को ज़्यादा धूप पसंद नहीं होती है। आप इसको ऐसी जगह रखिए जहाँ सेमी शेड एरिया हो, इंडोर गार्डन हो, जहाँ अच्छी ब्राइट लाइट आती हो, जहाँ सुबह के एक दो घंटे की धूप आती हो। देखिए अगर आप ज़मीन में लगाएंगे इस प्लांट को, अगर आपके पास ज़मीन में है तो इस बेल को आप ज़रूर लगाइए। इसको बोलते हैं ट्रम्पेट वाइन या टिकोमा की एक टाइप कह सकते हैं। मेरे पास ये प्लांट देखिए ज़मीन में लगा है कई सालों से और पूरी गर्मियाँ ये प्लांट जो है इस तरीके से फ्लावरिंग करता है और ढेरों फूल एक साथ देता है। कोई मैं इसको फर्टिलाइज़र नहीं देती हूँ ज़्यादा, ना ही कोई इसकी केयर करती हूँ, और फिर भी देखिए इस तरीके से पूरी गर्मियाँ ये प्लांट इस तरीके से फैलता है और फूल देता है। तो अगर आपके पास ज़मीन में जगह है तो इस प्लांट को ज़रूर ऐड करें, नर्सरी पर सौ रुपये तक ये आपको मिल जाएगा। तो ये प्लांट है गोम्फ्रीना का। अगर आप गार्डनिंग की शुरुआत कर रहे हैं तो ये प्लांट अगर आपको नर्सरी पर दिखे तो इस प्लांट को ज़रूर अपने गार्डन में ऐड करें, क्योंकि एक तो ये प्लांट जो है परमानेंट है, पूरा साल हमारे गार्डन में रहता है और पूरा साल फूल भी इसमें आते रहते हैं और कम प्राइस में भी ये मिलता है। दस पंद्रह से लेके बीस पच्चीस रुपये तक इसका प्राइस होता है। दो तीन कलर इसमें आपको मिल जाएंगे और इसके जब फूल खिलते हैं तो महीनों खिले रहते हैं और जब वो फूल पुराने हो जाते हैं, सूख जाते हैं, तो उन्हीं को आप तोड़ के मिट्टी में डालिए, उन्हीं से आपको नए प्लांट भी इसके मिल जाते हैं।
तो गार्डनिंग में नए हैं तो इस प्लांट को भी आप ज़रूर ऐड कर सकते हैं। इसको बोलते हैं गुल दोपहरी पोर्चुलाका या पर्सलेन, इस तरह के इनके नाम होते हैं। तो ये भी प्लांट जो है एक तो बहुत ही सस्ते मिलते हैं, कटिंग से लग जाते हैं, कलर इनमें बहुत सारे होते हैं। आप इनको गमले में, छोटे गमले में, hanging basket में हर जगह लगा सकते हैं। इनको पूरे दिन की धूप चाहिए होती है, अच्छी फर्टिलाइज़र इनको देना होता है तो फिर ये फूल देते रहते हैं। तो फ्रेंड्स इस तरह के और भी बहुत सारे प्लांट होते हैं जो आप अगर आप गार्डनिंग में नए हैं तो लगा सकते हैं। वो मैं आपसे कभी नेक्स्ट वीडियो में शेयर करूँगी। तो अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगेगा तो इसको लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल को SUBSCRIBE कीजिएगा। तो thank you friends video को देखने के लिए। वीडियो आपको कैसा लगा comment करके ज़रूर बताइएगा और फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय, हैप्पी गार्डनिंग।